दिवाली में लक्ष्मी पूज़ा के बाद दूसरे दिन को ग्रामी शेत्रों में गोवर्दन पूज़ा की रूप में बड़े उच्सा के साथ मनाया जाता है पवनी शेहर के मुख्यमार को चौक से भेसा की रैले निकाली गई इस वक्त समाज बंधों द्वारा बड़े उच्सा के साथ मनायी गई जैसे कोरुना की प्रतिवंधों में धीलती गई इस्थानिये लोगों बच्चों पुर्शों महिलाओं की भीर थी पवनी शेहर के आसपास जनजाती के प्राचीन सांस्कृतिक परंपरा पूजा के साथ अश्वीनी दश्मी की पूजा की गई गोवर्दन पूजा दिवाली के दूसरे दिन कार्तिक शुल्क पक्ष प्रतिवदा को की जाती है गोवदन पूजा में गोधन यानी गाय बैल आदी की विदिवत पूजा की जाती है इसनान और ध्यान करने के बाद पशु के सिर पर तेल और सिंदू लगाया जाता है धूब आरती के बाद मिश्ठान परोसे जाते हैं बैसा की टकर पर प्रतिवन लगने की वजह से सलाबाद की तरह इस साल भी बैसा की रैली और पूजा विदी हुई पवनी से BCN न्यूस के लिए प्रदीब घाड़के की रिपोर्ट